Hello friends, welcome back to my YouTube channel Knowledge Pack आप सभी का मेरे YouTube channel Knowledge Pack पे स्वागत है तो friends, आज हम बात करेंगे एक नई वीडियो के साथ और एक नए टॉपिक के साथ तो चली देखते हैं तो friends, आज हम आपको बताएंगे Tignometry Table को याद रखने का तरीका Friends ही बिलकुली easy तरीका है और आपको 100% आपको इसकी ज़रूर आपको वैल्यू याद रहेंगे कि हम कैसे पता करेंगे कि Sign 30 की वैल्यू क्या है 45 की वैल्यू क्या है, Sign 60 की है, Sign 90 की वैल्यू क्या है तो चली हम वीडियो को स्टार्ट करने से पहले Friends मैं आपको बता देती हो कि अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को जरूर लाइक कीजएगा तो Friends चली हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो Friends इसके लिए आपको केवल साइन की वैल्यू आपको याद करनी पड़ेंगी केवल आपको साइन की वैल्यू याद करनी तो साइन जीरो की वैल्यू कितनी होती है हमारी 0 साइन 30 डिग्री की हमारी वैल्यू होती है 1 वाई 2 sign 45 degree की वैल्यों होती है 1 by अंडरूट 2 sign 60 की वैल्यू होती है अंडरूट 3 upon 2 and sign 90 की वैल्यू होती है हमारी 1 अब देखियेगा इसको बहुत गौर से देखिएगा कि आपने केवल ही sign की वैल्यू यार रखी sign 0 की वैल्यू जीरो होती है 30 degree one by two होती है, साइन 45 degree one by two, under root two होती, और, and 50 terryce love first, अब friends, आप देखेगा, कि इस value से, हम इन सभी की value कैसे define करेंगे, सबसे पहले हम बात करते हैं, cos की, cos zero की value कितने हम कैसे निकाल आई, cos, sin 90, पहरां, सबस्चिते सबस्चेगा, तो cos 0 की value कितनी हो जाएगी 1 इसी तरीके से हम देखेंगे cos 30 degree sin 30 degree की value कितनी है 1 by 2 sin 60 की कितनी है under root 3 by 2 तो इसके हम उल्टा करेंगे तो cos की फ़हाई value कितनी हो जाएगी under root 3 by 2 यानि की cos 30 की value वो होगी जो sin 60 की value होगी इसी तरीके से cos 45 का के डामारा सेम रहेगा 45 के 1 अपॉन बाइर रूट 2 संक्या को 0 से भाग दोगे तो कितना है जीरो तो 0 upon 1 यानि की 0 10 की value कैसे निकालेंगे? sin की value 30 की 1 by 2 cos 30 की value under root 3 by 2 तो 1 by 2 upon under root 3 by 2 sorry 1 by 2 और upon under root 3 by 2 यानि की 2 से 2 cancel जाएगा हमारा 1 upon under root 3 बचा तो 10 की value आगए हमाही 1 upon under root 3 इसी की तरहें आप 10 45 की value निकालेंगे 1 by under root 2, 1 by under root 2 तो नों cancel हो जाएगे तो कितना बचेगा? 1 तो cos 45 की value हमाही 10 45 की कितनी होती है? 1 होती है इस तरहिके से friends आप देखेंगे cos 60, 10 60 की value under root 3 by 2, 1 by 2, 2 से 2 cancel हो जाएगा तो under root 3 बचा तो हमाही 60 की value होगे under root 3 इस तरहिके से आप देखेंगे cos 10 90 की value 1 by 0 है किसी भी संख्या हो जो हमारी जैसे 1 है 1 को 0 से भाग तो कितना आता है? इन्फिनिटी आता है तो इसकी value हमाही कितनी हो जाएगी? infinite इसको हम कहते हैं अनन्त हिंदी में कहीं कहीं पर आपको अपराजिता भी अपनी मिता भी मिलेगा और अब हम देखते हैं quad की value कैसे नगालेंगे हम सब जानते हैं कि quad हमारा किसका 10 का उल्टा होता है Quad 10 का उल्टा होता है, so quad 10 की value कितनी है? जब 1 by 0 होगा तो कितना हो जाएगा? infinity यानि कि अब हमने क्या किया था, sine का उल्टा cost लिख गया था, hum 10 का उल्टा cost रदेंगे So completes under root 3 10 to 60 की value कितनी है? Under root 3 10 to 30 की value कितनी है? Quad 30 की Under root 3 45 की 1 की 1 रहा 30 की value 1 अपन अंडर रूट 3 है तो cost 60 की value हो जाएगी 1 अपन अंडर रूट 3 इसी तरीके से हमाई 90 degree की value कितनी हो जाएगी 0 अब हम friends बात करेंगे set की and cost set की तो हम देखेंगे जो हमारा है set किसका उल्टा होता है cost का गात कोस की value कितनी है 0 में 1 है Then हम देखेंगे तो हमारा Iya कि value concerned which 1 be 1 क्योंकि तो प्रश्च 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 प्र 0 degree value कितनी है हमारी 0 है तो यहां पर कितना हो जाएगा infinity हो जाएगा 30 degree value कितनी होती है sin 30 की 1 by 2 तो यानि कि cos act की हो जाएगी 2 इस तरीके से अब हम निकालेंगे cos act 45 की value 45 degree value sin 45 का होते है 1 upon under root 2 आप देख रहे हैं cos sin 45 की होती 1 by under root 2 तो cos act 45 की कितनी हो जाएगी under root 2 इस तरीके से हम निकालेंगे sin 60 की value कितनी होती है under root 3 by 2 तो मतलब कि हमारी cos act 60 की value कितनी हो जाएगी 2 by under root 3 और sin 90 की value हम जानते है 1 होती है तो इसका मतलब cos act 90 की value कि हमारी कितनी हो जाएगी 1 की 1 जाएगी तो friends यह रहा हमारा इस table को आप बहुत केवल sign की value को आपको याद रखना है sign की value को आपको याद रखना है sign की value जब आप याद रखेंगे सफ़ल nest ऐसक Zumut Proiqueق 2 सफ़ल जाएगी 2 की value सबस्टित अक्रम और सब्सक्राइक है तो वीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा और साथी साथ पास में दिये लिए वैल आइकन विटिन को जरू पियस कीजेगा So friend, thank you for watching my video